राज्य सरकार ने बुद्वार सी लागू के लॉक्टाउं में कुछ रिहायती पीती है। सबची किराना फलो की दुकानों को अनुमती दी है। सरकार की इस निर्ने से बाकी व्यापारियों में आक्रोश निर्वान पाहे। व्यापारियों का कहना है कि सरकार ने पुरा लॉ यहां पाद का राजी सरकार में जो नियम लगाए इन नियमों का पूरी तरीके से पालन ही नहीं होता है राजिये सरकार ने कुछ समय के छूड देना था और जिस तरीके से पूरा मार्केट चालू रखा आप खुद देख रहा है आपने वी बिडियो बनाया है एक गंटे बाद आके देखिए, मार्केट में किसी भी प्रकार की, आप बोलोंगे कि चहल पहल नहीं है, लोगड़ून है, कोई संचार बंदी नहीं है, किसी प्रकार का रोक टोक नहीं है, सिर्फ व्यापारियों को परेशान करने का चाहिए कोई व्यापारी हो, उसको कि पंदरा दिन का लॉकड़ून करना ही चाहिए, करना ही चाहिए, जिस तरीके से लाइपूर 36 गड़ में लगाया हुआ, 36 गड़ का लॉकड़ून सरकार ने पालन नाखपूर में भी करना चाहिए, और लोगों को व्यापार देनी चाहिए, जो पेसेंट इतने निकल रहा उनके लिए, आज कोई भी व्यवस्ता नाखपूर सहरे में नहीं है, मेडिकल से भी रिलेटेड, और सिर्फ परिसानी हो रही है, इन परिसानीं से आपने अभी निकोड़ किया, यह सबजी मार्केट आप पीछे जाए, किराना मार्केट, इसके बात में दूसरे मार्केट म पर भी सब रोकताम होगी, और व्यापारी भी सब आपके साथ में है, लेकिन इस तरीके से व्यापारी साथ देना नहीं चाहता है, अगर लॉगडाउन तो आपने पुरा कम्प्लीट लगा यह नहीं है, आप खुद भी देखिए, आप हम इतवारी मार्केट में दुकान ल दिखेंगा, लेकिन आपको में चेकिंग करना चाहिए कि मार्केटों में किस तरीका इसका रश है, में कोरोना फैलता है मार्केट के रश से, यहां बहार का वैपारी आता है, आजू-बाजू का वैपारी आता है, तो अगर एक वैपारी यहां से बाहर जाएंगा, तो कोरो तो हमारे इसाब से यह लोगडान का कोई फाइदा नहीं अगर लगाना है तो पूरी तरीके से लगाई यह अधर्वाइस कोई फाइदा नहीं इससे तो हम दुकान के अंदर बैठे हुए जादा अच्छे हैं ज्यादा भाहर रोड पे नहीं दिखेंगे तो कम से कम रोड तो के अंदर रहता कहीं बाहर नहीं निकल सकता था हमारा गवर्मेंट से ही कहना है कि आप इस चीछ पर जयान दीजे कि व्यापारी एक जगह अगर इखटा रहेगा तो छौप के अंदर रहेगा मार्केट में नहीं आएगा और आपने मार्केट बन करके पूरे लेवर को जित कि अपने मार्क परता है इस तरीके से सुन हर आदमी घर के बाहर निकल रहा है कितने को रोकोगे गल्यों से निकलता है कि इसको अगर ना है तो हर चीज को बन करो टोटल बन करो लोगो फर फरक पड़ेगा बजार पाले की तरफ से सचारू हो जाएगा. इस तरीके से क्या होगा जित दिन खोलेगा आठ गर देन बाद खोलेगा सारी पपलिक एक साथ निकलेगी. फिर देखो छेजार, आठ गजार दे सार होगे. फिर क्या करोगे फिर लगदान लगागे. आम व्यापारी का मरन नही इन सब के लिए या तो इसको सिचारू रूप से पुरा इस्टिकली बन करो नहीं तो पुरा नंग खोल दा साले को जिसको जो नहीं होगा कि जहां पब्लिक दिखी और तोड़ो वह करफियो लगना चाहिए वैसा लॉगड़ॉन होना चाहिए और सरकार ने इतने मुद्धे अभी घोष्णा है कि आदिवासियों के लिए रिक्से वालों के लिए और फेरी वालों के लिए दुकांदारों के लिए कोई घोष्णा न सब्सक्राहिए और अपने घर का खर्चा भी कहांद से निकालेगा कोई व्यापारी कहां से निकालेगा सरकार को इस मुद्धे पे धियान देना चाहिए यह कि आप आप यामरी टील करना लेना जाए तो आपको वह फेक खड़े रहने से डर लगता है एक जन किया प्रिपो won तो उससे पुझे पूचो खराब नहीं आ trades बहुत पर दो शाआए !". आज वहाँ पे इतनी अच्छी medical situation है अपने आनी है अपने आमामारी फैल गई तो आप उसको control नहीं कर सकते बहुत ज़रूरी है कि अगर आपको lockdown लगाना है तो पूर्ण रूप से लगाईए इस तरीके से मत लगाईए एगर आप ही देखिए कि जिस तरीके से भीर चल दी है ऐसा lockdown का कोई फाइदा नहीं है इसमें हम लोग ही डूब रहे हैं और कोई नहीं अगर लगाईए कोई मना नहीं हम 2020 में तीन मैन अगर में बैठे कभी मना नहीं कि एक पूर्ण रूप से एक जैसा lockdown लेकिन अभी जो lockdown चल रहा है वो पता नहीं सरकार की क्या नीती है क्या दिमाग में चल रहा है किस तरीके से चला रहे है ऐसा lockdown का कोई फाइदा नहीं है जा ठेले वाले अपना काम कर रहे है दुकान वाल अपना खूश है श्रीव भोजन ठाली खाके बड़ा आत्मी वैसी खूश है कसरकार को पैसे खिलाके तो हमारा बोलना है लॉक्डॉन लगाना है तो पूर्ण रूप से लगाईए अदर्वाइस मत लगाईए अपन जानून गेतले कि इतवार इतले वैपर इयान चासा बनना है कि भेदबाव थी भूमी का रहली नहीं पजे कारण जे अर्दे दुकान शुरूआ है अर्दे दुकान बंदा है तस त्यासोबत एक मुद्धा वैपर इने उभागेला है कि जी काही फैसिलिटी तुम्ह शेक पांसी, NBC News, Nakbun